आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जाने Grasim इंडस्ट्रीज के बारे में, क्या चल रहा है Grasim इंडस्ट्रीज में, क्यों एकदम स्टॉक आसमान को छू रहा है इसका, और क्या इसकी प्रक्रिया हो सकती है आगे चलकर, आपको क्या करना चाहिए इस स्टॉक में, ये सब बातें आपको बताएंगे। हम पहले देखेंगे फंडामेंटल वैल्यू बाय है कि नहीं है Grasim इंडस्ट्रीज, क्या क्या इसके बिजनेस मॉडल है, और इसका फंडामेंटल के साथ में technical analysis करके बताएंगे किस लेवल पर आपको खरीदना चाहिए Aditya Birla ग्रुप की कंपनी को। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Grasim इंडस्ट्रीज का आज का प्राइस देखें तो प्राइस करीब 7.4% चढ़ा हुआ है एनएसई पर, छह सौ इकहत्तर रुपए पर ट्रेड कर रहा है। वॉल्यूम शोकर है, 97 लाख शेयर्स एक्सचेंज हुए हैं और 36% डिलीवरी, एवरेज डिलीवरी है वॉल्यूम के बेसिस पर देखा जाए तो बहुत अच्छा शानदार फंडामेंटल है। इसके रेफरेंस में अगर 52 वीक रेंज देखी जाए तो 385 जो है लोअर रेंज है, 836 जो है हायर रेंज है, और ये अपर मिड हायर रेंज में ट्रेड कर रहा है अभी। तो कंस्ट्रक्शन वाइज काफी अच्छा सेट पैरामीटर लग रहा है। आगे चलकर कुछ फंडामेंटल वैल्यूएशन कर देखते हैं। तो अगर Grasim की वैल्यूएशन देखी जाए मार्केट कैप के रेफरेंस में तो 44,000 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है। 200% का डिविडेंड देती है, पर क्योंकि फेस वैल्यू 2 रुपए की है तो डिविडेंड यील्ड बहुत कम हो जाती है। डिविडेंड की दृष्टि से मत देखिए स्टॉक को, ये स्टॉक आपको ग्रोथ देने वाला स्टॉक है। डिविडेंड वाला हमारे और स्टॉक रखे हुए पोर्टफोलियो में, वो देख सकते हैं, पर ये ग्रोथ का स्टॉक है। अगर आपको ग्रोथ चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए तो ये बहुत अच्छा स्टॉक है। अब देखिए इंडस्ट्री पी इसमें केवल 30 है, आपको समझ में आएगा। यहां पर इसका वैल्यूएशन इतना अच्छा है कि ये पी इसका 55 है अभी यहाँ पर, तो मार्केट लीडर है और डाइवर्सिफाई बिजनेस है। हम ये सब बताएंगे आपको कैसे। आइए चलकर सबसे पहले इसकी वेबसाइट को देखते हैं तो आपको बताएंगे। जैसा हमारा अनप्रेसिडेंटेड इवेंट चल रहे हैं अभी कोविड के चलते हुए, तो Grasim ने इन्होंने बहुत अच्छी सपोर्ट की है अंडर प्रिविलेज लोगों के लिए इस एक्टिविटी के दौरान। तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अपने हिसाब से, सोसाइटी का ध्यान रखते हैं, सबको साथ में मिलकर चलाते हैं। और लिनन क्लब जिसकी बहुत ज्यादा डिमांड है आगे फ्यूचर में, वो काफी अप्रोच रहती है इस कंपनी की आउटपुट में, रेवेन्यू बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं। और आजकल आपने सुना ही होगा कॉटन और क्लोथ्स दैट कैन ब्रीद, वो है इनका anti microbial, anti microbial fibre, जिसके थ्रू वो क्लोथ को ब्रीद कराते हैं और नेचुरल प्रोडक्ट की तरह से यूज करना चाहते हैं इसको, तो बहुत अच्छा व्यू है इसके रेफरेंस में अगर देखा जाए तो। तो इनकी पूरी डिटेल इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, अगर आपको चाहिए तो आप कुछ भी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। अब जरा कुछ और इनके डाइवर्सिफाई बिजनेस के बारे में बात करते हैं। तो जैसा आपको पता ही हो कि इन्होंने ब्रांड एम्बेसडर भी अच्छे से यूज किए हुए हैं, काफी फैशन शो कराते हैं। तो कंगना रनौत इनकी ब्रांड एम्बेसडर है और इन्होंने लिवो, लिवोएक, लिवोएक जो उनकी natural fluid fashion eco enhance system का डिजाइन किया है, उसके लिए उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर्स को यूज किया है और फैशन शोज में उनको प्रमोट करते हैं। They are number 1 chlor alkali player in India, तो बहुत अच्छा काम करते हैं उसके क्षेत्र में भी। और आपको शायद पता हो इनके पास में 67% जो है होल्डिंग है सीमेंट कंपनीज की और लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है सीमेंट का और व्हाइट कंक्रीट मिक्स सीमेंट के लिए। तो काफी डाइवर्सिफाइड बिजनेस पोर्टफोलियो है जिसके हिसाब से इनका ग्रोथ आउटलुक बहुत अच्छा लगेगा जब इकोनॉमी स्टार्ट करेगी पिक करनी। नंबर वन सीमेंट कंपनी का होल्डिंग रखते हैं 67 परसेंट, तो उससे अच्छा व्यू बनेगा। अब अगर हम वीकली चार्ट देखें तो इस साल का जो उसने हाई बनाया था कोविड से पहले वो करीब करीब 700-800 रुपए के आसपास था और गिरकर चालीस चालीस रुपए रह गया था, ऑलमोस्ट हाफ द प्राइस। अभी वो उसके 50 परसेंट से ज्यादा रिकवर हो चुका है, उसका हम देखेंगे फिबोनाची आर्च से रिट्रेसमेंट। पर अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देखें तो लॉन्ग टर्म से Grasim स्टॉक थोड़ा अंडर प्रेशर था। 2018-17 के मिड से लेकर 2020 तक इसने कोई ज्यादा अपमूव नहीं दिखाया है। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है, पर पिछले चार साल से क्लिक नहीं चल रहा है इतना अच्छा, तो इस वजह से ये स्टॉक इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। अगर हम इसका डाउनवर्ड चैनल देखें तो देखिए ये एक लॉन्ग टर्म के लिए डाउनवर्ड चैनल बनाया हुआ है और अभी ऐसा लग रहा है, अगर हम कोविड वाले प्री कोविड लेवल को छोड़ देते हैं तो अभी ऐसा लग रहा है कि ये इसके चैनल के ब्रेकआउट करने की कगार पे है। जिस तरह से मार्केट मोमेंटम कर रहा है, जिस तरह स्टॉक मोमेंटम कर रहा है, डेफिनेटली लग रहा है कि इस लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर जाने की कोशिश करेगा। अब हम कुछ और पैरामीटर पे इसका एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस, ताकि आपको अच्छा लगे कि ये स्टॉक सही में इन पैरामीटर्स पर सही है कि नहीं है। हम तीन या चार पैरामीटर यूज करेंगे क्योंकि टाइम कम है। अगर आपको हमारी टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन करनी है तो हम उसकी डिटेल बताएंगे, आप हमारी टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर हम इसका अभी फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट देखें, जो इसका ईयर का हाई है, और इसके लो को अगर आप फिबोनाची आर्च से कवर करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आगे का क्या प्रक्रिया हो सकती है इसकी, कहां पर ये अब सपोर्ट लेगा और कहां पर इसका रेजिस्टेंस बनेगा। तो ये सब चीजें आपको थोड़ा सीखना चाहिए। यहां से अगर हम इसको लें, अप्रॉक्सीमेटली इसके बॉटम तक लेके आए, तो ये देखिए, तो जो इसका पहला रेजिस्टेंस था इसने खूब अच्छे से बखा बखूबी तोड़ा 550 का। फिर जो माइनर रेजिस्टेंस था वो करीब 600 का था, वो भी तोड़ दिया। और अब देखिए, अब इसने आज के दिन वॉल्यूम के साथ, क्यों इसका प्राइमरी रीजन क्यों है, क्यों बढ़ रहा है, ये है कि इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस था उसने काफी सिग्निफिकेंट मूव करके इसको अप मूव दिखाया है और आज इसने इसके ऊपर सस्टेन किया है। तो ये काफी अच्छा साइन है आगे के लिए, आउटलुक बहुत लंबा बन जाता है अब इसका। अब ये नेक्स्ट target जो रहेगा इस ईयर का हाई रहेगा 330, सॉरी 830। तो अगर आप अभी इसमें इन्वेस्ट नहीं है तो हमारी सलाह, हम आपको लेवल्स बताएंगे, आप इसमें जरूर इन्वेस्ट कीजिए और आपका शॉर्ट टर्म target भी देंगे और लॉन्ग टर्म target भी इसका बताया जाएगा। तो बहुत अच्छा स्टॉक बन रहा है इस रेफरेंस में अगर देखा जाए तो। अब जरा कुछ और फंडामेंटल वैल्यूएशन देख ली जाए इसकी। तो अगर हम देखें इसका, please consult your financial advisor before investing and trading. And video को अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी का ट्रेड भी करते हैं, आपको दिखाएं अगर आप निफ्टी का ट्रेड क्या हो रहा है। तो उससे पहले हम आपको बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं। प्लीज सब्सक्राइब टू चैनल, यहाँ पर आपको लॉट ऑफ एजुकेशन वीडियो मिलेंगे। हमने एक वीडियो बनाया है seven mistakes to avoid in market, specially a must watch for beginner. अगर आप इसको देखना चाहते हैं देख सकते हैं। I hope कि आपको एटलीस्ट एक मिस्टेक ऐसी मिलेगी जिसको आप अवॉइड कर सकेंगे अपने लिए।
यहाँ पर न्यूज़ बेस्ड इंफॉर्मेशन भी मिलेगी और जो आपका लेटेस्ट स्टॉक का डाटा एनालिसिस है उसका भी आपको अपडेट मिलता रहेगा। यहाँ पर यहाँ पर एजुकेशन वीडियो भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो अगर हम इसका कुछ स्टडीज देखें, हम टेक्निकल पैरामीटर पर अगर इसको देखा जाए कि ये क्या कर रहा है, कैसा इसका आगे का रुख रह सकता है, तो बताते हैं। तो सुपर ट्रेंड एक बहुत ही ईजी इंडिकेटर है जो आप लॉन्ग टर्म के लिए भी यूज कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए भी यूज कर सकते हैं। intraday अगर आप ट्रेड करते हैं तो उसको यूज कर सकते हैं आराम से। तो देखिए लॉन्ग टर्म का ट्रेड इसने जब यहाँ से बाय सिग्नल दिया था करीब करीब 50 530 के आसपास, तो उसके बाद से एक्सेप्शन ऑफ थ्री डेज और सो, वो छोटा एक दिन का डिप मार लिया, ये ही is continuation on buy mode. और अभी तो इस जब बार के बाद में ये सुपर ट्रेंड इंडिकेटर और ऊपर चलने की शुरुआत करेगा। तो बहुत अच्छा व्यू बन रहा है इस स्टॉक के रेफरेंस में आगे इस इंडिकेटर के बेसिस पर। अब अगर हम दूसरा पैरामीटर देखें इसका, तो दूसरे पैरामीटर पर अगर हम देखेंगे एक और इंडिकेटर आपके लिए लेके आए हैं जिससे आपको पता लग जाएगा कि आगे का प्रक्रिया क्या हो सकती है। तो बुलिंजर बैंड एक बहुत अच्छा इंडिकेटर है जो आपको आरएसआई की तरह से ओवरबॉट ओवरसोल्ड भी बताता है और बोलता है कि कहां पे आप बाय कर सकते हैं, क्या आपके लिए आगे प्रक्रिया होगी। तो एक बार जरा जूम आउट कर देते हैं इसमें। तो देखिए जब बुलिंजर बैंड काफी बड़ा हो जाता है तो आपको वहां पे नहीं खरीदना है या बेचना है। देखिए यहाँ पे बड़ा हो गया था तो यहाँ से 620 से इसने रिट्रेस किया, ये करीब करीब यहाँ पे आया है 580 590 के आसपास, तो यहाँ पे खरीदने का है जिसके एवरेज लेवल पर। उसके बाद इसने कंसोलिडेशन किया, रेंज छोटी हुई, अब ये रेंज एक्सपेंशन में है और ये ऊपर जाने के लिए अब तैयार है। ये अच्छा पॉजिटिव ब्रेकआउट होता है इस रेफरेंस में, ओवरबोर्ड जोन में नहीं है अभी, यहाँ पे खरीद सकते हैं और आगे की प्रक्रिया अच्छी रहेगी इसके लिए। आज अगर निफ्टी का कारोबार देखें तो निफ्टी आज कारोबार सुबह तो बड़ा ढीला शुरू हुआ था, पर उसके बाद उसने एकदम पंद्रह मिनट में काफी अच्छे पिकअप मोमेंटम किया और फिर आखिर तक अभी तक ये पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट के ऊपर चल रहा है, मार्केट सेवेंटी पॉइंट्स अप है। एक पॉइंट पर करीब नब्बे पॉइंट तक अप चला गया था ये, पर उसके बाद में थोड़ा सा इसने रिट्रेस किया है और फिर अभी ये हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में बहुत एक्टिवली intraday ट्रेड करते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज हमें कांटेक्ट कीजिए, हम लोग टेक्निकल वर्कशॉप भी अरेंज करते हैं, ये पेड सर्विस है, आप हमें मेल कर सकते हैं Bhavnadhir number seven at the rate Gmail dot com, या तो आप टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन करिए या फिर पेड सर्विस या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन भी आपके पैकेज मिल जाएगा जो आपको चाहिएगा। अब अगर आगे देखें इसका पन, हम पंद्रह मिनट का चार्ट पे अगर इसका एनालिसिस करें तो आपको पता लगेगा कि आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है इसमें और आपको क्या करना उचित रहेगा यहाँ पर। तो देखिए आज की अगर हम स्टॉक का ट्रेड देखें तो 15 मिनट के लिए पहली बार में ही इसने काफी अच्छा ब्रेकआउट दिया, टेक्निकल ब्रेकआउट जो हम बोल रहे हैं 650 का लेवल जैसे ही क्रॉस किया उसके बाद कंटिन्यूअसली ये अपवर्ड जर्नी कंटिन्यू कर रहा है। तो काफी अच्छा मोमेंटम है स्टॉक के रेफरेंस में और आगे जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बढ़ेंगी तो सीमेंट का ग्रोथ भी बढ़ेगा, तो इसका वो सेगमेंट से भी पोर्टफोलियो से बिजनेस आना अच्छा शुरू हो जाएगा। तो बहुत अच्छा ग्रुप है, बहुत अच्छी कंपनी है, फंडामेंटली बहुत अच्छी है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको खरीदना है तो कहाँ पर खरीदना है, क्योंकि आपने अगर फंडामेंटली अच्छी कंपनी सेलेक्ट की है तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि अगर आप खरीदेंगे तो कहाँ पे खरीदेंगे और क्या आपका एक्सपेक्टेड target होना चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए कहाँ खरीदें, लॉन्ग टर्म के लिए कहाँ खरीदें, ये सब आपको पता होना चाहिए, तभी आपको इन्वेस्ट करना चाहिए स्टॉक में। तो अगर सबसे पहले हम बात करें आज का जो इसका मोमेंटम हो रहा है उसके बेसिस पर अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर ये आज का स्पेसिफिक व्यू है 650 का पहला लेवल जहाँ पे आपको खरीदना है। दूसरा लेवल जो हम बताएँगे वो करीब करीब है यहाँ पर 625। तो दो लेवल आपको जरूर मिल जाने चाहिए हमारे हिसाब से, 650 एंड 625। तीसरा level you may not get it, I am telling you upfront, but you have to keep the money with you. The third level is around 580 to 585. Please divide your equal quantity into three sections so that you can have money for all three levels. First level around 650, second level around 625, third level, the last one, which you may not get it easily, is around 585. If there is a market reaction uh, or a knee-jerk reaction in the stock for any reason, then you can purchase this stock for long-term holding. अब अगर लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो लॉन्ग टर्म के लिए हम पहले शॉर्ट टर्म का target बता देते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म का target देख रहे हैं तो तीन महीने के लिए इसका target आठ सौ रुपए का है। तीन से छह महीने में आठ सौ रुपए हो जाएगा ये। And the long term target is करीब करीब आपका, आपको तीन साल के लिए वेट करना पड़ेगा और एक हजार दो सौ का target इसका आपको चार्ट्स पर दिखाई देगा तीन महीने के अंदर, तीन सॉरी तीन साल के अंदर। दोस्तों अगर कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा। मेल सिर्फ और सिर्फ पेड सर्विस और technical analysis के रेफरेंस में है। कुछ एसोसिएट, कुछ व्यूअर्स हमें मेल टेक्निकल क्वेरीज यहाँ पे कर रहे हैं, उनको आंसर नहीं मिल पाएगा, I am sorry. अब अगर आपको कोई भी और एनालिसिस करेंगे इसका, तो सेल्स की अगर देखेंगे तो जून में जैसा एक्सपेक्टेड था सेल्स कम होएगी, सीमेंट इंडस्ट्री भी धीरे चल रही है और शोरूम वगैरह सब बंद है, तो इस वजह से इनकी जो सेल्स है वो उन्नीस हजार करोड़ से तेरह हजार करोड़ रह गई है। अभी वहीं अगर एक्सपेंडिचर की बात करें तो एक्सपेंडिचर उन्होंने कंट्रोल किया है अच्छी तरह से। देखिए अठारह हजार करोड़ से ग्यारह हजार करोड़ का उन्होंने एक्सपेंडिचर को कंट्रोल किया है। उनका जो इंटरेस्ट है वो भी थोड़ा कम हुआ है, सत्रह एक हजार सात सौ करोड़ के बजाय एक हजार पांच सौ करोड़ का इंटरेस्ट जा रहा है। और इसके साथ में अगर देखा जाए तो जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो थोड़ी कम हो गई है पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में, इस क्वार्टर में प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी सी कम हो गई है। तो यहाँ देखिए दो हजार दो सौ करोड़ की जगह पे सिर्फ छह सौ करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ है, जो कि एक्सपेक्टेड था, ये सरप्राइज न्यूज नहीं है। अब इस न्यूज के बाद में मार्केट बढ़ रहा है तो ये पॉजिटिव मोमेंटम है, मार्केट आगे का आउटलुक देखता है, पीछे जो हो गया चला गया, सबको पता था कोविड की वजह से सबका ग्रोथ कम होगा, इसीलिए मार्केट में करेक्शन भी आया था।
अब अगर और पैरामीटर देखें इसका तो प्रमोटर स्टेक होल्डर 38 परसेंट है एफआई की होल्डिंग 14 परसेंट है। ये अच्छी बात है यहाँ पर एफआई ने काफ़ी होल्डिंग की हुई है डीआई की होल्डिंग भी 36 परसेंट और जो बढ़ रही है कंसिस्टेंटली और आप और हम जैसे लोग केवल 10 परसेंट की होल्डिंग है, हमें अपनी होल्डिंग बढ़ानी है प्लीज़ आप इसको शेयर को ज़रूर खरीदिएगा। दोस्तों, अगर वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक बार लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा और इसका target हमने आपको बता ही दिया है तीन साल के लिए और साथ में आपको, हम आपका धन्यवाद करना चाहते हैं, आप हमारे साथ चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद।